आज हम स्टेम की Primary Structure पर बात करेंगे। पहले हम एक डाइकोट स्टेम की एनाटॉमी को स्टडी करेंगे। एक डाइकोट स्टेम में सबसे बाहर की तरफ क्लोजली अरेंज्ड सेल्स की एक सिंगल लेयर पाई जाती है, जिसे एपिडर्मिस कहते हैं। यह डर्मेटोजन से बनती है। एक्वेटिक प्लांट्स और छायादार प्लांट्स में एपिडर्मिस थिन वाल्ड होती है, जबकि जीरोफिटिक प्लांट्स में एपिडर्मिस की सेल्स थिक वाल्ड होती है। एपिडर्मिस की सेल्स लिविंग सेल्स होती है। एक्वेटिक प्लांट्स में इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। इनकी आउटर वॉल पर एक फैटी सब्सटेंस क्यूटिन का जमाव पाया जाता है एक लेयर के रूप में, इसे क्यूटिकल कहते हैं। ग्रीन स्टेम्स में एपिडर्मिस में स्टोमेटा भी पाए जाते हैं। कुछ केसेस में एपिडर्मल सेल्स मल्टीसेलुलर हेयर्स बनाती हैं, जिन्हें ट्राइकोम्स कहते हैं। एपिडर्मिस एक प्रोटेक्टिव लेयर है जो इनर टिश्यू को डेसिकेशन, एक्सेसिव हीट और माइक्रोबियल अटैक से बचाती है। क्यूटिन के जमाव के कारण यह ट्रांसपीरेशन को भी कम करती है। यह प्लांट की पूरी लाइफ साइकिल लाइफ में पाई जा सकती है या जैसे हर्बेशियस प्लांट्स में, जबकि वुडी प्लांट्स में यह सेकेंडरी ग्रोथ के दौरान पेरिडर्म से रिप्लेस हो जाती है। ग्राउंड टिश्यू, डाइकोट स्टेम में ground tissue hypodermis, cortex, pericycle, pith, pith rays में डिफरेंशिएटेड होता है, जबकि मोनोकोट में इस प्रकार का डिफरेंशिएशन नहीं पाया जाता है। हाइपोडर्मिस, हर्बेशियस स्टेम में हाइपोडर्मिस कोलनकाइमेटस होती है। यह एक कंटिन्यूअस रिंग के रूप में भी पाई जा सकती है, जैसे एरिस्टोलोकिया स्टेम में, या यह पैचेज के रूप में पाई जाती है, जैसे कुकुरबिटा के स्टेम में।
हाइपोडर्मिस में क्लोरोप्लास्ट भी पाया जा सकता है। हाइपोडर्मिस का primary function mechanical strength provide करना है। क्लोरोप्लास्ट होने पर यह फोटोसिंथेसिस का कार्य भी करती है। Cortex thin walled parenchymatous cells का बना हुआ होता है। इन सेल्स में इंटरसेलुलर स्पेस पाया जाता है। कॉर्टेक्स की सेल्स में क्लोरोप्लास्ट भी हो सकता है, तो यह कॉर्टेक्स फोटोसिंथेसिस करने का काम भी करता है। जिन प्लांट्स में लीव्स कांटों में रूपांतरित हो जाती है, उनके कॉर्टेक्स में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। एक्वेटिक प्लांट्स में कॉर्टेक्स एरेनकाइमा का बना हुआ होता है। इसके अलावा कुछ प्लांट्स में कॉर्टेक्स में laticiferous cells, mucilaginous canals, resin canals, tannin cells भी पाई जाती है। एंडोडर्मिस, कॉर्टेक्स की इनर लेयर को एंडोडर्मिस कहते हैं। यह सिंगल लेयर की बनी हुई होती है। इसकी सेल्स में सुबेरिन का जमाव पाया जाता है, जिन्हें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स कहते हैं। स्टील, इसमें स्टील में pericycle, vascular bundles, pith, medullary rays को इंक्लूड करते हैं। इसमें से पेरिसाइकिल, पिथ, मेड्यूलरी रेज यह ग्राउंड मेरिस्टेम से बनता है, जबकि वैस्कुलर बंडल प्रोकैम्बियम से बनते हैं। पेरिसाइकिल, पेरिसाइकिल स्टील की सबसे आउटर लेयर होती है और यह पैरेन्काइमेटस या स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स की बनी हुई हो सकती है। पेरिसाइकिल के अंदर की तरफ एक रिंग में वैस्कुलर बंडल्स अरेंज्ड होते हैं। ये वैस्कुलर बंडल कंजॉइंट, कोलेटरल, ओपन और एंडार्च प्रकार के होते हैं। कंजॉइंट वैस्कुलर बंडल से तात्पर्य यह है कि जाइलम और फ्लोएम दोनों एक ही रेडियस पर पाए जाते हैं। जब जाइलम अंदर की तरफ और फ्लोएम बाहर की तरफ पाया जाता है तो ऐसे वैस्कुलर बंडल को कोलेटरल वैस्कुलर बंडल कहते हैं। जब जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम पाई जाती है तो इसे ओपन टाइप के वैस्कुलर बंडल कहते हैं। इसमें जाइलम का डेवलपमेंट सेंट्रीफ्यूगल प्रकार का होता है, इसलिए प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ और मेटाजाइलम बाहर की तरफ होते हैं। इस प्रकार जाइलम की कंडीशन एंडार्च प्रकार की होती है। पिथ स्टेम का सेंट्रल पार्ट जो वैस्कुलर बंडल से घिरा हुआ रहता है, पिथ कहलाता है। यह भी लूजली अरेंज्ड पेनकाइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है। इनमें भी इंटरसेलुलर स्पेस पाई जाती है। कुछ केसेस जैसे कुकरबिटा में पिथ की सेल्स डिस्ट्रॉयड हो जाती है और एक होलो पिथ कैविटी बन जाती है। मेडुलरी रेज वैस्कुलर बंडल्स के बीच-बीच में पेनकाइमेटस सेल्स की बनी हुई स्ट्रिप्स पाई जाती है। ये पट्टियाँ मेडुलरी रेज या पिथ रेज कहलाती है। इनका मेन फंक्शन फूड मटेरियल और वाटर का लेटरल कंडक्शन करना होता है। अब हम मोनोकोट स्टेम की एनाटॉमी के बारे में बात करेंगे। मोनोकोट स्टेम में भी सबसे बाहर की तरफ एपिडर्मिस पाई जाती है, जो टाइटली अरेंज्ड सेल्स की बनी हुई एक सिंगल लेयर होती है। एपिडर्मिस के अंदर की तरफ हाइपोडर्मिस पाई जाती है।
हाइपोडर्मिस मोनोकोट में स्क्लेरेनकाइमेटस होती है और यह कंपैक्टली अरेंज्ड सेल्स की बनी हुई होती है। मोनोकोट में हाइपोडर्मिस से अंदर की तरफ़ का रीजन थिन वाल्ड पैरेन्काइमा का बना हुआ होता है। इन सेल्स के बीच में इंटरसेलुलर स्पेस पाया जाता है और इसे ग्राउंड टिश्यू कहते हैं। यहाँ ग्राउंड टिश्यू डाइकोट स्टेम की तरह general cortex, endodermis, pericycle, pith pith rays में डिफरेंशिएटेड नहीं होता है। इस ग्राउंड टिश्यू में अनेक वैस्कुलर बंडल्स बिखरे हुए पाए जाते हैं। ये vascular bundle conjoint, collateral and arch और क्लोज्ड प्रकार के होते हैं। इन वैस्कुलर बंडल में जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम नहीं पाई जाती है। वैस्कुलर बंडल्स के चारों तरफ़ स्क्लेरेन्काइमा की बनी हुई बंडल शीथ होती है। इनमें जाइलम वाई शेप्ड होता है। वाई की आर्म्स मेटाजाइलम की बनी हुई होती है, जबकि इसके बेस पर प्रोटोजाइलम एलिमेंट्स पाए जाते हैं। कभी-कभी प्रोटोजाइलम एलिमेंट्स डिसइंटीग्रेट होकर के एक लाइसोजिनस कैविटी भी बना देते हैं। मोनोकोट में फ्लोएम जाइलम के बाहर की तरफ़ पाया जाता है और यह केवल सीव ट्यूब्स, कंपेनियन सेल्स और फ्लोएम फाइबर का बना हुआ होता है। इसमें फ्लोएम पैरेन्काइमा नहीं पाया जाता है।